हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय माता दी। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करते हैं कि आप सब बहुत ही अच्छे होंगे। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में आप ये जानेंगे कि pregnancy के टाइम पर pairon Mein, टांगों में दर्द की समस्या क्यों रहती है, टांगों में ऐंठन, झनझनाहट, दर्द होने पर गर्भवती महिलाओं को क्या करना चाहिए और क्या उपाय करें ताकि इस प्रॉब्लम से थोड़ा छुटकारा मिल सके। ये जो प्रॉब्लम होती है टांगों में ऐंठन की ड्यूरिंग pregnancy, इससे हमें राहत मिल सके, क्या ऐसा करें? तो आपको परेशान बिल्कुल नहीं होना है। इस वीडियो में मैं आपको कुछ ऐसे उपाय बताऊंगी दोस्तों जिसे फॉलो करके आप बहुत ही राहत पा सकती हैं, ठीक है। और मैं इस वीडियो में आपको ये भी बताऊंगी कि कब आपको डॉक्टर से कंसल्ट करना है। तो चलिए वीडियो को पूरा देखिए, अच्छे से समझिए। और इस वीडियो में आप ये भी जानेंगे दोस्तों बाद में pairon Mein Sujan Aana या फिर टांगों में दर्द की समस्या होना, इसका लड़का और लड़की यानी कि जो बॉय गर्ल होते हैं उनका कोई कनेक्शन होता है इससे या फिर नहीं। इससे क्या पता लगा सकते हैं होने वाला जो बच्चा है वो बॉय होगा या गर्ल होगी। तो इस बारे में भी मैं आपको बहुत ही क्लियरली बताऊंगी, ठीक है, ताकि आपके सारे डाउट क्लियर हो जाएं। बस आपको वीडियो को पूरा देखना है अंत तक और अच्छे से समझना है, एक भी पॉइंट आपको मिस नहीं करना है। तो बने रहिए वीडियो के एंड तक। वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा ताकि मैं आप लोगों के लिए इसी तरह की हेल्पफुल वीडियो डेली लाती रहूं, ठीक है, और आप लोगों की मदद होती रहे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, मैं आपको बताना चाहती हूँ कि pregnancy के टाइम पर टांगों में ऐंठन क्यों होती है। सबसे पहले आप रीज़न जान लिए। देखिए दोस्तों, क्या होता है, जैसे जैसे गर्भावस्था का दूसरा तिमाही शुरू होता है यानी कि सेकेंड ट्राइमेस्टर, जब आपका चौथा महीना स्टार्ट होता है तो धीरे धीरे आपका वेट भी गेन होने लगता है, वज़न भी बढ़ने लगता है, क्योंकि गर्भाशय बढ़ता है, बच्चे का डेवलपमेंट होता है, बच्चे का वज़न बढ़ेगा, बच्चे की ग्रोथ हो गई तो गर्भाशय बढ़ेगा, आपका पेट का भी आकार बढ़ेगा और आपका भी वज़न बढ़ेगा। तो जब आपका वज़न बढ़ता है ना धीरे धीरे, तो क्या होता है, बहुत ज़्यादा वज़न बढ़ने के कारण प्रेशर पड़ता है, निचले हिस्से में दबाव पड़ता है, पैरों पे, टांगों पे बहुत ज़्यादा प्रेशर आ जाता है और जिसकी वजह से pairon Mein Sujan भी आ जाती है काफ़ी गर्भवती महिलाओं को, और काफ़ी गर्भवती महिलाओं को लेग्स में पेन होने लगता है, एकदम क्रैम्प से होने लगते हैं। तो बहुत ज़्यादा अगर आपको टांगों में ऐंठन होती है तो इसकी वजह से क्या होता है, नींद पूरी भी नहीं हो पाती है, नींद खुल जाती है। तो अगर आपको टांगों में ऐंठन और दर्द की समस्या हो रही है तो आपको डॉक्टर से कंसल्ट भी करना चाहिए और कुछ बातों का ध्यान रखना चाहिए। तो ये वज़न बढ़ने के कारण हो सकता है, ज़्यादा देर तक pregnancy में खड़ी रहेंगी तो भी ये चीज़ें हो सकती हैं। ज़्यादा ठंडी चीज़ें खाएंगी या फ्रिज का पानी पिएंगी, बहुत ज़्यादा ठंडी चीज़ों का सेवन करती हैं, आइसक्रीम, कोल्ड ड्रिंक, ये चीज़ें अगर pregnancy में ज़्यादा खाएंगी तो इससे भी दोस्तों आपके टांगों में ऐंठन की प्रॉब्लम हो सकती है। तो इन चीज़ों को आपको अवॉइड करना है, ठीक है।
ज़्यादा देर तक आपको खड़े नहीं रहना है, इस बात का आप ध्यान रखें, क्योंकि ज़्यादा देर तक खड़ी रहेंगी तो इससे आपके pairon Mein Sujan भी आ सकती है और टांगों में दर्द की समस्या भी हो सकती है। साथ ही आपको पीठ के बल बिल्कुल नहीं लेटना है, लेफ्ट पोजीशन में लेटना है। करवट बदल बदल के लेट सकती हैं, लेकिन पेट के बल और पीठ के बल नहीं लेटना है, इस बात का ध्यान रखें। अब मैं आपको बताती हूँ कि आपको करना क्या है। देखिए, अगर आपको बहुत ज़्यादा टांगों में ऐंठन होती है तो सबसे पहले आपको पैरों को थोड़ा ऊंचा करके सोना है। जब आप सोती हैं तो आप अपने पैरों के नीचे थोड़ा तकिया वगैरह लगा लेंगी तो इससे आपको राहत मिलेगी। दूसरी चीज़, आप अपने टांगों में मसाज कर सकती हैं, कोकोनट ऑयल से भी कर सकती हैं और जैतून का जो तेल होता है ऑलिव ऑयल, उससे भी आप कर सकती हैं हल्के हाथों से। तो इससे भी बहुत ही रिलीफ मिलता है, क्योंकि ये चीज़ें मुझे भी बहुत ज़्यादा हुई थी, बहुत पेन होता था मेरी pregnancy में, तो मैंने भी ये चीज़ें फॉलो की थी, ठीक है। लेकिन दोस्तों, आपको पानी पीते रहना है, आपको अपने बॉडी के अंदर पानी की कमी नहीं होने देनी है। पानी की कमी होने की वजह से भी ऐसी प्रॉब्लम होने लगती है, तो जूस वगैरह पीते रहें, नारियल पानी पिएं और 8 से 10 गिलास पानी रोज़ाना आपको पीते रहना है, ठीक है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना होगा। तो अब नेक्स्ट पॉइंट बताते हैं, नेक्स्ट जो टिप्स है वो बताते हैं आपको। आपको एक दीवार के सहारे बैठ जाना है, दोनों टांगों को सीधा रखना है। उसके बाद आपको पंजों को ऊपर नीचे करना है, कम से कम 25 से 30 बार आपको ऐसे करना है, बहुत ही आराम से करना है। तो इससे भी दोस्तों क्या होता है, मांसपेशियों में थोड़ा रिलैक्सपन आ जाता है, आपको आराम मिलेगा, ठीक है। तो जब आप सोने जाती हैं उस टाइम पे हल्के हल्के हाथों से मसाज ज़रूर करें, आपको बहुत ही रिलीफ मिलेगा। नेक्स्ट आपको बताते हैं कि डॉक्टर के पास जाना कब चाहिए। जब आपको बहुत ज़्यादा पेन हो, आप सह नहीं पा रही हैं, रात रात में सो नहीं पाती हैं, तो ऐसे में आपको तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करना चाहिए। अब मैं आपको ये बताती हूँ फाइनली कि क्या इससे बेबी बॉय और गर्ल का कोई कनेक्शन होता है। तो दोस्तों बिल्कुल नहीं, क्योंकि इनका कोई साइंटिफिकली प्रूफ नहीं है, ठीक है। मैं आपको रीज़न भी बताया है कि ऐसा क्यों होता है और उपाय भी बताए हैं, तो जिसे फॉलो करके आप राहत पा सकती हैं। ज़्यादा दर्द होने पे आप तुरंत डॉक्टर से कंसल्ट करें। आज की वीडियो में बस इतना ही। वीडियो कैसा लगा कमेंट बॉक्स में बताइएगा। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें।